हेलो फ्रेंड्स, scoreshala के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका फिर से वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं क्लास 11 के एक और टॉपिक को लेकर के। तो दोस्तों, हम लोगों ने बात कर रखी थी dictionary के बारे में और आज हम लोग बात करने वाले हैं कि dictionary पे काम कैसे करा जा सकता है। यानी कि अपने जो टॉपिक का नाम है वो है अपने पास वर्किंग विद dictionary. दोस्तों, इससे रिलेटेड बहुत सारे टॉपिक हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर, कर चुके हैं और साथ में मैंने आपको बता रखा है dictionary के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स को लेकर के जो एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और वो पिछले वीडियो में अपने डिस्कस कर लिया था। आज कुछ टॉपिक्स पर बात करने वाले हैं वर्किंग विद dictionary में। सबसे पहले कि अपन क्या यहाँ पर देखने वाले हैं कि दोस्तों जो dictionary आपके पास होती है उसमें हम लोग कैसे अपने एलिमेंट्स को ऐड कर सकते हैं, कैसे दोस्तों अपडेट कर सकते हैं, कैसे अपन उसके अंदर के एलिमेंट्स को डिलीट कर सकते हैं, ये कुछ टॉपिक अपने पास रहेंगे। तो दोस्तों जैसे कि एक dictionary अपन ने बना रखी है, इसका कोई भी नाम रख सकते हैं, जैसे कि मैं D1 रख देता हूं, उसके अंदर अपन ने आईडी ये कुछ बना रखी है, नेम अपन ने ये कुछ रख रखा है, रोल नंबर अपन ने ये कुछ रखा है, फोन नंबर ये कुछ रखा है और ईमेल आईडी अपन ने ये कुछ रखी है। तो ये अपने पास क्या था, एक dictionary थी जो कि पिछले एग्जाम्पल में भी मैं आपको दिखा चुका था। इसी तरीके से अगर अब हम लोग देखना चाहते हैं कि कैसे हम लोग अपनी dictionary को क्रिएट कर सकते हैं, तो दोस्तों dictionary को क्रिएट करने के लिए अपने पास यहाँ पर बहुत सारे तरीके हैं। सबसे इंपॉर्टेंट तो ये हो जाएगा दोस्तों कि अपने पास एक फंक्शन होता है जिसका नाम होता है डिक्ट। ठीक है, डिक्ट अपने पास एक टाइप का कंस्ट्रक्टर भी होता है, इसको हम लोग यूज करते हुए यहाँ पर अपना एक कह सकते हैं dictionary क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो सिर्फ कर्ली ब्रैकेट्स लगा करके भी क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों अपन बात कर सकते हैं इनिशियलाइज किस तरीके से करेंगे, क्रिएट कैसे करेंगे। In this method all the key value pair of a dictionary are written collectively separated by commas and enclosed in curly braces. यानी कि क्या हो जाएगा दोस्तों कि आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं अपने कर्ली ब्रेसेस को इस तरीके से, और इसके अंदर जितनी भी कीज है आपके पास में, जैसे कि दोस्तों मेरे पास लिखा है टाइटल, टाइटल क्या है अपने कोर्स का, वो है सपोज Python, फिर मैंने लिखा है कॉमा करके फीस कॉलन, उसके बाद टेन थाउजेंड, कॉमा करके लिखा मैंने ड्यूरेशन और कॉलन उसके बाद लिख दिया अपन ने टू मंथ। तो इसका मतलब है मैंने कोर्स नाम का, ये कोर्स नाम का क्या बनाया है, यहाँ एक dictionary बनाया है और इसके अंदर मेरे पास कीज क्या है, टाइटल, फीस, ड्यूरेशन, इनकी वैल्यूज क्या है, टाइटल की वैल्यू है अपने पास Python, फीस की वैल्यू है अपने पास टेन थाउजेंड और ड्यूरेशन अपन ने बता दिया है टू मंथ। ठीक है, इसी तरीके से अगर अपन देखें कि आप कीज को ऐड कैसे कर सकते हैं, adding key values pair to an empty dictionary. एक dictionary खाली है अगर आपने बना रखी है तो उसमें अपन किस तरीके से ऐड करते हैं। इसमें अपन क्या करते हैं, सबसे पहले फर्स्टली एन एम्प्टी dictionary को क्रिएट किया जाएगा, देन हम लोग उसके अंदर कीज और वैल्यूज को ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐड करने का मतलब क्या हो जाएगा, उसमें वैल्यूज को पुट करना, की और वैल्यूज को पुट करना। लेकिन उससे पहले अपन क्या करेंगे, हम यहाँ पर क्रिएट करेंगे अपनी एक एम्प्टी।
dictionary. अब देखिए एम्प्टी dictionary को बनाने के भी अपने पास दो अलग अलग मेथड है, दो अलग अलग तरीके हैं। देखिए एक तो ये हो जाएगा आपके पास dictionary बनाने के लिए कि आप उसमें के आगे बस करली ब्रेसेस लगा दीजिए, जैसे कि मैंने लिखा S info equals to curly braces on और ऑफ, ठीक है। तो ये आपके पास क्या हो जाएगी, यहाँ पर ये आपके पास हो जाएगी एक एम्प्टी dictionary, ठीक है, ये आपके पास हो गई एक एम्प्टी dictionary. दूसरा तरीका क्या है कि एस इन्फो के आगे आप डिक्ट नाम का एक फंक्शन या उसका एक कंस्ट्रक्टर कह सकते हैं, वो आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो डिक्ट एक अपने आप में मेथड है, अपने आप में कंस्ट्रक्टर है, जिसके थ्रू आपके पास एक dictionary क्रिएट हो जाती है। तो मैंने क्या लिखा, S info equals to dict. जब अपन ने बना ली है, अब इसके बाद हम लोग इसके अंदर कोई वैल्यू डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। एस इन्फो हमारे पास बिल्कुल ब्लैंक है, मैं लिखता हूं एस इन्फो और उसके बाद हम पास करते हैं यहाँ स्क्वायर ब्रैकेट्स के अंदर क्लास। क्लास क्या हो जाएगी, इलेवेंथ। तो अगर आप वापस से एस इन्फो को प्रिंट करेंगे तो लिखा आएगा करली ब्रेसेस के अंदर क्लास कॉलन इलेवेंथ, ठीक है। तो इस तरीके से अपन ने क्या कर दिया है, यहाँ अपन ने एक एम्प्टी dictionary क्रिएट कर दी है और देन उसके बाद हमने यहाँ पर उसके अंदर एक की और वैल्यू पास कर दी है, ठीक है। समझ में आ गया होगा। इसी टाइप से हम बात करने वाले हैं creating a dictionary from name and value pair, ठीक है। नेम एंड वैल्यू पेयर में अपन को डालना है, तो यूजिंग द डिक्ट कंस्ट्रक्टर, जो डिक्ट कंस्ट्रक्टर अपन अभी अभी डिस्कस किया है dictionary के साथ, we can also create a new dictionary initialized from specified set of keys and values. तो आपने जो dictionary क्रिएट करी है डिक्ट फंक्शन के थ्रू, इसके थ्रू आप चाहें तो दोस्तों कीज और वैल्यूज जो है वो भी आप स्पेसिफाइड की और वैल्यू पास करके भी अपनी वैल्यूज को इनिशियलाइज करवा सकते हैं। बहुत सारे तरीके हैं जिसके थ्रू आप dictionary बनाते हैं। सबसे बेस्ट, सबसे इजी क्या है दोस्तों, आप यहाँ पर करली ब्रेसेस लगा दीजिए और उसके अंदर अपनी वैल्यू पास कर सकते हैं। अगर आप डिक्ट मेथड यूज करें तो डिक्ट मेथड में भी आप क्या-क्या पास कर सकते हैं वो अब हम लोग यहाँ डिस्कस करें। तो अपन क्या डिस्कस करें दोस्तों, यूजिंग द डिक्ट कंस्ट्रक्टर, ठीक है, उसमें अपन किस तरीके से यूज कर सकते हैं। There are multiple ways to provide keys and values to dict constructor. पहला है दोस्तों specifying key value pair as keyword argument to dictionary functions, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें कीज एज आर्ग्यूमेंट हो जाएंगी, वैल्यूज एज देयर वैल्यूज। यानी कि हम लोग यहां पर लिख रहे हैं दोस्तों S info equals to dict function, इसमें मैंने क्या लिख दिया, name, name equals to Aman. याद रखिएगा दोस्तों, यहां पर मैं बोल रहा हूं आपको बार बार कॉलन लगाते हैं, लेकिन ये जब आप यहाँ पर यूज कर रहे हैं डिक्ट मेथड, डिक्ट फंक्शन, तो उसमें हम लोग जो लिख रहे हैं, ठीक है, वो क्या है आपके पास, ये हो गई की और ये हो गई उसकी वैल्यू। तो नेम इक्वल्स टू अमन लिखा है, एज इक्वल्स टू 16 लिखा है, फोन नंबर इक्वल्स टू जो भी वैल्यू लिखी है। लेकिन ये किसमें लिखी है दोस्तों, डिक्ट फंक्शन के अंदर। इसलिए ये एक तरीका है जो क्या करेगा, डिक्ट फंक्शन के थ्रू इसको dictionary में कन्वर्ट कर देगा, यानी कि नेम कॉलन अमन हो जाएगा, एज कॉलन 16 हो जाएगा, फ़ोन नंबर इक्वल्स टू जो भी लाइक 1 2 3 5 6 जो भी अपने नंबर डाल रखा है वो आ जाएगा, ठीक है। तो ये इंटरनली खुद उसको dictionary में कन्वर्ट करेगा, ठीक है। ये आई थिंक समझ में आया होगा। जब अपन एस इन्फो करके देखेंगे तो उसका नेम, एज, फ़ोन नंबर जो भी आपने डाला वो dictionary के फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है, ठीक है। इसी तरीके से नेक्स्ट अगर अपन देखें तो सेकंड जो तरीका है dictionary फंक्शन को यूज करते हुए specifying comma separated key value pair, इसमें क्या करते हैं अपन, to given key value pair in this format you need to enclose them in curly braces. तो आप यहाँ कर्ली ब्रेसेस के अंदर जो है यानी डिक्ट फंक्शन के अंदर अपन इनको यूज कर सकते हैं, ठीक है। इसके इसको मैं आपको आगे प्रैक्टिकली बताने भी वाला हूँ। नेक्स्ट आपके पास है specifying key separately and corresponding value separately. तो यहाँ पर आप जो है वो यूज करते हैं जिप मेथड। जिप मेथड के थ्रू भी आप जो है अपने पर्टिकुलर जो भी कीज और वैल्यूज है वो आप पास कर सकते हैं एक टपल के फॉर्म में। तो in this method the keys and values are enclose separately in parenthesis, यानी कि आप इनको जो पहले सारी की सारी जिप एक मेथड है, अब देखिए जो जिप मेथड है ये खुद किसमें आ जाएगा दोस्तों, डिक्ट के अंदर आ जाएगा। और ये कोई D1 नाम की वेरिएबल यानी कि D1 equals to dict और जिप, और फिर इसके अंदर आप जो पास करें वो क्या पास करें दोस्तों, टपल के फॉर्म के अंदर पहले अपनी कीज जो भी की है, जैसे कि आपके पास नेम हो जाएगा, कॉमा एज हो जाएगा, कॉमा सिटी हो जाएगा, जो भी, ठीक है। और इस तरीके से आप उसके बाद जो है उसकी वैल्यूज भी पास करते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास इस तरीके से मेथड चलेगा, यानी कि यहाँ आप जिप फंक्शन को यूज कर सकते हो which is then given as argument of dict. तो ये डिक्ट के आर्ग्यूमेंट जिप फंक्शन जिप के अंदर आप जो है वो पास करेंगे अपनी कीज और वैल्यूज को। तो हम लोग इन टॉपिक्स को फिर से आगे वापस डिस्कस करने वाले हैं। इसके पास बाद में आपके पास आएगा स्पेसिफाइंग की, तो इसमें क्या हो जाएगा, value pair separately in form of sequences में कि वन लिस्ट और tuple in this method one list और tuple argument is pass to dictionary, यानी कि dictionary जो फंक्शन है इसमें अपन क्या पास करेंगे, या तो लिस्ट पास करेंगे या फिर टपल पास करेंगे, ठीक है। जो भी आप पास करेंगे वो फिर उसको वापस कन्वर्ट कर देगा। जैसे डिक्ट जो मेथड है इसके अंदर हम लोग क्या पास करें दोस्तों, तो ये रहा आपके पास यहाँ पर, ठीक है। यहाँ आप देखेंगे ये वापस से एक ब्रैकेट बना हुआ है, यानी कि ये आपके पास क्या पास करें हम लोग डिक्ट मेथड के अंदर अपन पास करें यहाँ पर अपनी एक लिस्ट, ठीक है। इस लिस्ट के अंदर अपन लिख दिया नेम कॉमा कमल, फिर अपन लिख दिया एज कॉमा सिक्सटीन और फोन नंबर जो भी अपने पास थे। तो इस तरीके से अपन पास करें, जिससे क्या होगा, ये name colon Kamal, age colon sixteen और फोन नंबर कॉलन जो भी है बनाना चाहे। देखिए सिंपल तरीके से भी बना सकते थे आप, ठीक है, करली ब्रेसेस लगा करके, आपको लग रहा है डिक्ट मेथड को लेना है तो डिक्ट मेथड भी आप ले सकते थे। एक के अंदर आपने क्या बता दिया कि आप सीधे सीधी वैल्यूज बता सकते हैं, की और वैल्यू का पेयर बना के जिप के थ्रू भी कर सकते हैं, और आप चाहें तो यहाँ पर स्पेसिफाइंग कीज भी और उनकी वैल्यूज भी आप इस तरीके से भी सेट कर सकते हैं। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्या है आपके पास में कि important dict method takes longer time compare to traditional method. सबसे बड़ी बात दोस्तों यही है, डिक्ट मेथड को कम यूज किया जाता है, ठीक है, बहुत कम यूज करते हैं। जब ज्यादा डेटा आपके पास होता है तो आप भले इसको यूज करें, लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि ये डेटा को मैनेज करने में ज्यादा टाइम लेगा। इस चीज को आपको ऑब्जर्व करना है, ठीक है। तो ये इसका एक ड्रॉबैक भी है, इसलिए जब मैं भी कभी भी python में काम कर रहा होता हूँ, dictionary को यूज कर रहा होता हूँ, तो दोस्तों एक ट्रेडिशनल जो तरीका है उसी को मैं यूज करता हूँ। वो सबसे सिंपलेस्ट भी है, इजी भी है, लेकिन अब अपने सिलेबस में है, अलग अलग तरीके हैं, तो अपन यहाँ उसको डिस्कस कर रहे हैं। इसी तरीके से अगर आपको एलिमेंट ऐड करना है तो कैसे ऐड कर देंगे, सिंपल सा है दोस्तों। इसके लिए आपके पास क्या होगा, आप लिखेंगे सपोज एक ईमेल है ना, एस इन्फो नाम की एक dictionary है, इसके अंदर आप क्या लिख देंगे, सपोज ईमेल, और उसके बाद उसकी वैल्यूज आप बता देंगे। तो दोस्तों ये एक एलिमेंट अपना ऐड हो जाएगा। बाय the way अगर ईमेल अपना पहले से बना हुआ है तो क्या होगा, तो ध्यान रखना ये अपडेट हो जाएगा। तो अगर आपके पास पहले से वो की अवेलेबल है तो क्या हो जाएगी, वो अपडेट हो जाएगी। जैसे मेरे पास अगर फोन नंबर लिखा हुआ था सपोज, और फोन नंबर मैंने जब वापस लिखा फोन नंबर इक्वल्स टू जो भी वैल्यू, तो क्या हो जाएगा, पहले वाला जो नंबर है वो चेंज हो जाएगा, अपडेट हो जाएगा। और अगर वो नहीं है तो क्या हो जाएगा, वो उसके अंदर ऐड हो जाएगा, ठीक है। इस चीज को ध्यान रखना, एडिंग एलिमेंट्स और dictionary जो अपडेट है, अब दोनों में कोई खास डिफरेंस नहीं है, बस वैल्यू पहले से अवेलेबल है कि नहीं ये देखना है। तो जब प्रिंट करके देखोगे दोस्तों वही चीज वापस आपको देखने को मिल जाएगी। इसी तरीके से नेस्टिंग dictionary के बारे में अगर अपन बात करें, एक dictionary के अंदर एक dictionary, जैसे कि अपने पास एक कोर्स नाम की dictionary है, इसकी फर्स्ट की है अपने पास python. अब इनकी जो वैल्यूज है वो फिर से देखिए dictionary हो गई, फीस कॉलन 12,000, ड्यूरेशन आपके पास 3 मंथ है, डिस्क्रिप्शन अ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, और इस तरीके से dictionary के अंदर फिर से एक और dictionary आती है। तो इसको क्या बोलते हैं अपन, नेस्टेड dictionary, ठीक है। Storing a dictionary inside another dictionary is called nesting of dictionary. But one thing you must know about nesting of dictionary is that you can store you can store a dictionary as a value only. ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पर dictionary की की आ गई और उसकी वैल्यू है, ये पूरी की पूरी क्या है अपने पास, पूरी की पूरी दोस्तों वैल्यू है, ठीक है। तो याद रखना अगर आपके पास एक की है तो उस की की जो वैल्यू होती है उसको आप जो है वो नेस्टेड dictionary बना सकते हो, ठीक है। इस चीज को स्पेशली ध्यान रखना, inside a dictionary you can not have a key of dictionary type, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, केवल वैल्यूज हो सकती है, वैल्यूज यानी कि Python एक की है, उसकी वैल्यूज। ऐसा नहीं कि बहुत सारी आपके पास लिस्ट जो है इस तरीके से कि आप जो dictionary बना रहे हो उसमें कीज को भी यूज करें, तो कीज की वैल्यू वैल्यू फिर से आपके पास एक टाइप की dictionary हो सकती है। एक्सेस कैसे करेंगे? जैसे सपोज आपके पास कोर्स नाम की dictionary है तो आप क्या लिख देंगे, कोर्स, कोर्स के Python की फीस कितनी है, ठीक है। तो सपोज आप क्या लिखेंगे, मैं लिख सकता हूं कोर्स, कोर्स के अंदर आपके पास क्या प्रिंट कराना है आपको, Python, ठीक है। Python जो है उसकी क्या प्रिंट करानी है आपको, फीस। इस तरीके से अपन उसको प्रिंट करा सकते हैं। अगर आप प्रिंट में लिख जाके लिख रहे हैं तो आपके सामने आउटपुट क्या आ जाएगा, ट्वेल्व थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है। सिंपल सा है। इसी तरीके से आपको अपडेट करना है। देखिए वही वाली बात वापस आ गई कि आप अगर अपडेट करना है तो क्या है, in dictionary the updation and addition of elements are similar syntax but for addition the key must not exist. अगर आप एडिट कर रहे हैं, अगर आप एडिशन कर रहे हैं, दो अलग अलग चीज हो गई दोस्तों। एडिशन का मतलब क्या हो गया, उसमें एक नया ऐड कर रहे हैं, ठीक है, एक नया ऐड कर रहे हैं तो आपके पास एडिशन हो जाएगा। और अगर आपके पास पहले से कुछ बना हुआ पड़ा है उसी को आपको एडिट करना है तो उस कंडीशन में आप क्या करेंगे, उसको अपडेट करेंगे। तो ध्यान रखना, अगर आपके पास नेम पहले से अवेलेबल और आपने लिख दिया नीरज, और अगर वो नाम था तो दोस्तों वो क्या हो जाएगा, अपडेट हो जाएगा। जैसे कमल की जगह आपने क्या कर दिया, अभी नीरज लिख दिया, तो नाम चेंज हो जाएगा। और बाय द वे नेम नहीं लिखा हुआ तो, तो फिर उस कंडीशन में ये एलिमेंट आपने ऐड किया है, insert किया है। क्लियर है? तो इस बार जो नेम है, यानी कि आप देख रहे होंगे यहाँ पर उसकी ईमेल आईडी वही चल रही है, Kamal at the rate Gmail dot com, लेकिन अपन ने उसका नेम क्या कर दिया है, नीरज कर दिया है, ठीक है। इसी टाइप से हम लोग डिलीट करना चाहते हैं अपने एलिमेंट्स को, तो डिलीट कैसे करेंगे, उसके लिए अपने पास एक डेल स्टेटमेंट भी होता है, पॉप आइटम भी होता है, पॉप भी होता है, आपके पास में क्लियर भी होता है। बहुत सारे मेथड और स्टेटमेंट्स हैं जिसके थ्रू अपन अपने एलिमेंट्स को डिलीट कर सकते हैं, या आप चाहें तो पूरी dictionary को भी डिलीट कर सकते हैं। तो देखेंगे, for deleting elements from a dictionary you can use either del statement. ये ध्यान रखिएगा, डेल अपने आप में एक स्टेटमेंट है, और आप चाहें तो पॉप फंक्शन को, पॉप आइटम्स को, इन फंक्शंस को भी यूज कर सकते हैं। With del statement, the key that you are giving to delete must exist in the dictionary, otherwise Python raise exception. ठीक है, तो ये एक्सेप्शन आ जाएगी अगर आपने वहां पर ऐसा कोई एलिमेंट बता दिया जो उस dictionary में अवेलेबल नहीं है। देखिए मेरे पास एस इन्फो में एक ईमेल था जिसका नाम था, इसकी वैल्यू थी अपने पास Kamal at the rate Gmail dot com. तो मैंने लिखा डेल एस इन्फो के अंदर क्या, क्या डिलीट करना है आपको, ईमेल डिलीट करना है। तो जब आप इसको प्रिंट करके देखेंगे तो आपके पास क्या आएगा, name Neeraj, age 16, phone number जो भी है। आगे जो अपने पास ईमेल था वो अपना डिलीट हो चुका है। क्लियर है? अगर आपने दोस्तों यहाँ पर ईमेल नहीं लिखा या कोई भी आपने एलिमेंट पास नहीं किया, केवल डेल एस इन्फो लिखा तो क्या होगा? उस कंडीशन में दोस्तों याद रखिएगा पूरा एस इन्फो, पूरी की पूरी dictionary आपकी जो है वो पूरी की पूरी dictionary ही डिलीट कर देगा। ठीक है, तो डेल स्टेटमेंट में अगर आपने अपने dictionary के नाम के बाद एलिमेंट बताई तो वो डिलीट करेगा, अदरवाइज ये सब कुछ डिलीट कर देगा। इस चीज को याद रखिएगा। इसी टाइप से अपने पास है प्रिंटिंग प्रिंटिंग और dictionary. अगर आपके पास dictionary है और उसके अंदर कुछ वैल्यूज पड़ी है, उसको अच्छे तरीके से आपको प्रिंट करना है, ठीक है, तो आपके पास एक फंक्शन होता है, डम्स फंक्शन है, डम्स, जो कि जेसन मॉड्यूल का होता है। जेसन एक मॉड्यूल है। मॉड्यूल का बेसिक मतलब आपके पास क्या होते हैं, कोई फाइल जिसके अंदर बहुत सारे प्रोग्राम्स होते हैं। तो एक फाइल है अपने पास जेसन नाम की, उसको आपको अपने खुद के कोड में आपको इंपोर्ट करना होता है, बस इतना सा आप ध्यान रखिएगा। तो अपने पास क्या है, इंपोर्ट जेसन आपको लिखना है, जिससे कि वो जेसन इंपोर्ट हो जाएगा। उसका एक फंक्शन होता है जिसका नाम है JSON dot jumps, sorry dumps. Dumps में क्या लिख देंगे अपन, एस इन्फो, ठीक है। तो एस इन्फो क्या हो जाएगा आपके पास में, ये जो आपके पास में dictionary थी और उसके अंदर अपने पास क्या है, इंडेंट इक्वल्स टू टू, मतलब वो दो स्पेसेस छोड़ करके लिखेगा। इस चीज को ध्यान रखना, दो स्पेसेस छोड़ करके अब कुछ वैल्यूज लिखेगा। तो देखेंगे ये भी आपकी dictionary और इसके अंदर थोड़ा सा स्पेस, दो स्पेस छोड़ के लिखा name Neeraj, age 16, phone number, इस तरीके से एक थोड़ा अच्छा एक लुक आएगा आपके पास। जब आप dictionary को प्रिंट करते हैं तो एक अच्छे तरीके से प्रिंट कर पाएगा। इसके लिए अपने पास एक फंक्शन है, क्या नाम है उसका, डम्स एक फंक्शन है। कौन से मॉड्यूल का है दोस्तों, जेसन मॉड्यूल का है। इस तरीके से अपन उसको प्रिंट करवाते हैं, थोड़ा अच्छा लगता है। इसी तरीके से अगर अपन देखें तो आपके पास काउंटिंग करना चाहते हैं एक पर्टिकुलर एलिमेंट अगर आपके पास कहीं है तो वो भी आपके पास जेसन के थ्रू अपन कर सकते हैं, जिसमें एक फंक्शन अपने पास होता है जिसको बोलते हैं टेक्स्ट, टेक्स्ट डॉट स्प्लिट। ये क्या फंक्शन काम करेगा, जैसे कि स्प्लिट जो फंक्शन है इसके जो, जो भी स्ट्रिंग है इसके एक एक वर्ड को तोड़ देगा कुल मिलाकर के, और फिर अपन काउंट कर सकते हैं। तो देखिए counting frequency of elements in a list using dictionary. क्या करेंगे दोस्तों, अपने पास इंपोर्ट जेसन टेक्स्ट है, text equal to this is a sample text and I am working in sample text file. अब देखिए मैंने क्या कर दिया, वर्ड्स, वर्ड्स के अंदर लिख दिया टेक्स्ट डॉट स्प्लिट। ये क्या कर देगा दोस्तों, इसके अंदर एक स्ट्रिंग रखेगा जिसका नाम हो जाएगा दिस, एक का नाम होगा इज, एक का नाम होगा ए, एक का नाम होगा सैंपल, ऐसे ही text and I am working in sample text, ये सारे के सारे वर्ड्स स्ट्रिंग बन करके जाएंगे वर्ड्स के अंदर। फिर अपन क्या करेंगे, काउंट इक्वल्स टू जीरो एक वेरिएबल है काउंट, उसको अपन जीरो कर देंगे। देन अपन क्या कर सकते हैं, for a in words, a in words का मतलब क्या, वर्ड्स के अंदर जितने भी स्ट्रिंग्स है वो एक एक करके ए में आएगी। अपन चेक करेंगे if a equals to equals to sample, ठीक है, यानी कि सैंपल वर्ड इसमें है क्या, जैसे एक ये वाला है, एक ये वाला है, कितने हैं, दो है, तो अपन उसको जस्ट प्रिंट करके देखना चाहें तो अपन लिख देंगे जैसे अगर है तो count equals to count plus one, एक एक वैल्यू बढ़ जाएगी और बाद में प्रिंट करके देखेंगे तो उसकी वैल्यू आपके पास आ जाएगी टू। यानी कि जेसन जो अपना मॉड्यूल है उसके अंदर हम लोग इसको यूज करते हुए हम लोग यहाँ पर क्या करें, प्रिंट करवा के देखना चाहते हैं, तो आप वो भी इसको प्रिंट करवा सकते हैं। सिंपल सा काम है अपने पास, ठीक है।
आई होप दोस्तों ये सारे के सारे टॉपिक्स आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। तो आज इस वीडियो में हम लोग इतना ही देख रहे थे। मैंने आपको बताया कि कैसे आप dictionary क्रिएट कर सकते हैं, एक एम्प्टी dictionary कैसे क्रिएट कर सकते हैं, वैल्यू असाइन कैसे कर सकते हैं, एक ट्रेडिशनल तरीका है, एक डिक्ट मेथड के थ्रू कर सकते हैं। डिक्ट मेथड टाइम ज्यादा लेता है, डिक्ट मेथड के थ्रू चार अलग अलग वे बताए थे जिसके थ्रू आप चाहें तो अपनी dictionary क्रिएट कर सकते हैं। इसके साथ साथ मैंने आपको बताया कैसे आप डेटा को अपडेट कर सकते हैं, कैसे आप डिलीट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर मैंने केवल दिल्ली आपको बताया था, इसके साथ साथ आप जो है वो यूज करते हैं, जैसे कि मैंने बताया था पॉप है, पॉप आइटम्स है आपके पास में, ठीक है, क्लियर है आपके पास, इसके थ्रू भी आप डिलीट कर सकते हैं। तो अगला वीडियो दोस्तों मैं आपके लिए लेकर के आने वाला हूँ, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ dictionary के ऊपर कौन कौन से मेथड्स आप अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे मेथड्स हैं जो हम लोग अप्लाई करते हैं dictionary में, लेकिन उनमें से कुछ सेलेक्टेड जो है, बहुत ज्यादा कॉमन जो है, जो अपनी बुक में भी है, वो वाले दोस्तों मैं आपके लिए लेकर के आने वाला हूं। तो मिलते हैं दोस्तों अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.